Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं prateek तंवर और आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ ऐसे idioms and phrases जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये बार-बार एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं और इन्हें आप कहीं नोट डाउन कर लें और अच्छे से लर्न कर लें। आइए शुरू करते हैं। आज का पहला ईडियम है मैन ऑफ स्पिरिट। स्पिरिट वाला आदमी यानी जोशीला आदमी। हम कहते हैं ना कई बार दैट्स द स्पिरिट, तो मैन ऑफ स्पिरिट यानी जोशीला व्यक्ति। मैन ऑफ स्ट्रॉ, स्ट्रॉ का अर्थ होता है तिनका, तो मैन ऑफ स्ट्रॉ यानी डरपोक आदमी, मैन ऑफ स्ट्रॉ। आज का नेक्स्ट ईडियम है many slip between cup and lip. There are many a slip between cup and lip. हो सकता है ये आपने कभी सुना हो, वैसे एग्जाम्स में तो बहुत बार आया हुआ है ये। इसका अर्थ क्या होता है कि कप में जो चाय है वो होठों तक पहुंचने से पहले कई बार स्लिप होने का रिस्क रहता है, यानी कि बनते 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 भी कई बार बात बिगड़ जाती है। Many a slip between cup and lip. Next idiom है मिडास टच। मिडास टच क्या होता है? किंग मिडास को ये वरदान प्राप्त हुआ कि वो जिस चीज़ को छुएंगे वो सोना बन जाएगी। तो ऐसा इंसान जो हर काम में सफलता पाता है, जिस भी प्रोजेक्ट के ऊपर वो जाता है उसमें उसे सक्सेस ही मिलती है, तो उसे कहा जाता है कि ही हैज़ मिडास टच, इसके पास मिडास टच है, यानी ये जिस काम में हाथ डालता है इसे हमेशा सफलता ही प्राप्त होती है। आज का नेक्स्ट ईडियम है miss the bus. You missed the bus, तुम्हारी बस निकल गई। कहने का अर्थ ये होता है कि कोई अपॉर्चुनिटी, कोई मौका, कोई चांस तुमने खो दिया, ये मौका तुम्हारे हाथ से निकल गया, तुम मौका चूक गए। You missed the bus. अब यहाँ एक्चुअल में बस मिस करने की बात नहीं है, ये कोई मौका छूट जाने की बात है। आज का नेक्स्ट मुहावरा है moot point. It is a moot point, यानी ये एक डिबेटेबल इश्यू है, ये एक बहस का मुद्दा है। It is a moot point, ये भी एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा गया है। नेक्स्ट ईडियम है मूव हेवन एंड अर्थ। स्वर्ग और धरती को हिला देना, यानी कि ज़मीन आसमान एक कर देना, ज़मीन आसमान हिला देना, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करना, भरसक प्रयास करना। I moved heaven and earth to get that job. उस जॉब को पाने के लिए मैंने धरती आसमान एक कर दिया, ज़मीन आसमान हिला दिया।
नेक्स्ट है much cry and little wool. जैसे कोई भेड़ है, जब उसकी ऊन उतारी तो वो बहुत चिल्लाई, बहुत चिल्लाई कि छोड़ दो छोड़ दो, बट जब सारी ऊन उतार ली तो देखा बहुत थोड़ी सी ऊन ही आई है। यानी कि ऊंची दुकान और फीके पकवान। इतने ज़्यादा नाटक किए, इतने ज़्यादा नखरे किए, बट ओवरऑल आउटपुट बहुत ही कम मिला। Much cry and little wool. Next मुहावरा है मम्बो जम्बो। मम्बो जम्बो हमेशा स्पीच के साथ में यूज़ में लेते हैं, जैसे he gave a mumbo jumbo speech. तो मम्बो जम्बो स्पीच यानी उल्टा सीधा बेमतलब का भाषण। नेक्स्ट मुहावरा है need of the hour. Need of the hour का मतलब होता है समय की मांग। जैसे इंग्लिश बोलना आना और कंप्यूटर्स का नॉलेज, ये आज के ज़माने की डिमांड है। It is need of the hour. Friends, आज के इस वीडियो में मैंने कुछ ऐसे इडियम्स आपको बताए हैं जो एग्ज़ाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप इन्हें लाइटली मत लेना, इन्हें अच्छे से लर्न कर लेना। All the best for your exams. आज के लिए बस इतना ही। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, एक लाइक तो बनता है बॉस, और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दो। कोई ईडियम पूछना चाहते हो तो वहाँ पूछ सकते हो। जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much.